सीड से प्लांट आने वाला है, ठीक है, तो उस प्लांट में रूट भी बनेगा, तो रूट कहाँ से बनता है? रेडिकल से। और प्लूम्यूल क्या बनाता है? It form shoot. Radical के अलावा कोई भी पार्ट रूट बना दे, वो रूट क्या कहलाएगा? एडवेंटिशियस। तो एडवेंटिशियस रूट कभी कभार स्पेशल फंक्शन के लिए मॉडिफाई हो सकते हैं, और वो स्पेशल फंक्शन क्या है यहाँ पर? रिप्रोडक्शन। और इस तरीके का रिप्रोडक्शन मेथड कहाँ पर मिलता है? ब्रायोफाइलम में। इस तरीके का स्ट्रक्चर जो अंडरग्राउंड मिलता है, that is nothing but it is a modified underground stem, जो खाने को स्टोर करने के लिए मॉडिफाई हो चुका है, इसलिए हम अदरक खाते हैं ना।
Hello students, welcome back to the RAFTAAR series with Yashika ma'am, and today we're gonna start with the new chapter that is morphology of flowering plants. पहली बात तो बच्चों आपको पता होना चाहिए FLOWERING PLANTS का मतलब सिर्फ वो प्लांट जिसमें फ्लावर दिखते हैं आपको, जैसे फॉर एग्जांपल रोज हो गया, मैरीगोल्ड हो गया, मस्टर्ड हो गया, है ना। और ऐसे ग्रुप ऑफ प्लांट्स को हम क्या बोलते हैं? ऐसे ग्रुप ऑफ प्लांट्स को हम बोलते हैं एंजियोस्पर्म। तो इस पर्टिकुलर चैप्टर में हम एंजियोस्पर्म के मॉर्फोलॉजिकल फीचर के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। MORPHOLOGY का मतलब क्या होता है बच्चों? लॉजी स्टैंड्स फॉर स्टडी। किसकी स्टडी करेंगे हम? Study of external feature, study of external feature. और एक प्लांट में बच्चों, एक FLOWERING PLANT में आपको क्या-क्या एक्सटर्नल फीचर दिखाई देता है? अगर मैं आपको एक प्लांट देखना है बाहर से तो आपको क्या-क्या दिखाई दे रहा है बच्चों? आपको दिखाई दे रहा है नंबर वन रूट दिखाई दे रहा है, और क्या दिखाई दे रहा है आपको? स्टेम दिखाई दे रहा है, और क्या दिखाई दे रहा है आपको? लीव दिखाई दे रहा है, है ना। तो ये तीनों क्या हैं? ये तीनों वेजिटेटिव पार्ट्स हैं। ये तीनों क्या हैं? वेजिटेटिव पार्ट्स हैं। और आपको क्या दिखाई देता है? और आपको दिखाई देता है बच्चों फ्लावर, और आपको दिखाई देता है फ्रूट, और आपको दिखाई देता है सीड। ये सब किसके रिजल्ट है? कब दिखते हैं? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के रिजल्ट हैं, ठीक है। फ्लावर हेल्प करता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में। बट ये सारी चीज, चाहे रूट हो, चाहे स्टेम हो, चाहे लीफ हो, फ्लावर हो, फ्रूट हो, सीड हो, आप इसको आसानी से देख सकते हो। इन्हीं चीज की स्टडी करनी है हमें इस चैप्टर में, और इसके स्टडी को हम बोलते हैं MORPHOLOGY, ठीक है। तो हमने समझ लिया है कि हमें इस चैप्टर में पढ़ना क्या-क्या है। आओ एक-एक करके सारे पार्ट्स को डिस्कस करते हैं बच्चों। सबसे पहले we gonna start with the root. किससे स्टार्ट करेंगे? रूट से। बच्चों जैसे सीड सबने लगाया होगा, सबको शौक होता है कि प्लांट, नया प्लांट आता कैसे है। तो हम सीड को क्या करते हैं, सॉइल में थोड़ी सी जगह बनाते हैं और सीड को डाल देते हैं, फिर उसको सॉइल से कवर कर देते हैं, यही करते हैं यार। तो होता क्या है, होता क्या है, सीड है, पहले भी बता रखा है पीजीआर वाले चैप्टर में बच्चों, जब सीड को हमने सॉइल में डाला, ठीक है, सॉइल में हम पानी डाल रहे हैं, मिनरल्स डाल रहे हैं, वो सारा कुछ जाएगा, सीड जर्मिनेट करेगा, है ना। तो जर्मिनेट क्या करता है, क्या निकालता है, वो दो चीजें निकालता है। एक निकालता है प्लूम्यूल, एक क्या निकलता है प्लूम्यूल, और एक निकलता है रेडिकल, है ना। रेडिकल क्या करेगा, रेडिकल आगे जाके बनाएगा रूट, ठीक है, क्योंकि हमें पता है सीड से प्लांट आने वाला है। ठीक है, तो उस प्लांट में रूट भी बनेगा, तो रूट कहाँ से बनता है? रेडिकल से। और प्लूम्यूल क्या बनाता है? इट फॉर्म शूट। क्या बनाता है? शूट। क्योंकि प्लूम्यूल आगे जाकर के शूट बनाता है, इसको फ्यूचर शूट भी बोलते हैं। और क्योंकि प्लूम्यूल आगे जाकर के रूट बनाता है तो हम इसको फ्यूचर रूट बोलते हैं। ठीक है, तो रूट कहाँ से निकल रहा है? रूट निकल रहा है रेडिकल से। It is formed from radical of the seed. ठीक है, हमेशा आपने देखा है जनरली यूजुअली ये ग्रेविटी के टुवर्ड्स ग्रो कर रहे हैं, देखा है ना आपने? दैट मींस इनकी जो ग्रोथ है वो पॉजिटिव है, किसके रिस्पेक्ट में? टुवर्ड्स ग्रेविटी के रिस्पेक्ट में। तो हम इसको क्या बोलते हैं? हम इसको बोलते हैं positive geotropic. Positive geotropic. Geotropic का मतलब क्या होता है बच्चों? जियोट्रॉपिक का मतलब होता है, ट्रॉपिक वर्ड का मतलब होता है ग्रोथ मूवमेंट, ट्रॉपिक मत का मतलब होता है ग्रोथ मूवमेंट। और यहाँ पर जियो वर्ड किसके लिए है? जियो वर्ड है ग्रेविटी के लिए। तो किसके टुवर्ड्स ये ग्रोथ शो कर रहे हैं? ग्रेविटी के टुवर्ड्स। ठीक है, और अगर आपको बच्चों एक क्वेश्चन पूछा जाए नॉर्मल सा कि आपको एक एग्जामिनर दो टुकड़े बता दे दे आपको वाइवा के दौरान और आपसे बोले, आपको ये बताएगा नहीं कि कौन सा टुकड़ा स्टेम का है कौन सा टुकड़ा रूट का है, और आपको बोलेगा भैया इसको आइडेंटिफाई करके बताओ मुझे, मुझे नहीं समझ में आ रहा कि मैंने रूट का टुकड़ा उठाया है स्टेम का पीस उठाया है। तो क्या मॉर्फोलॉजिकल एक फीचर होता है जो रूट को स्टेम से डिफ्रेंशिएट करता है? सोचो सोचो, फिर मैं आपको बताऊंगी आप कहाँ तक सोच सकते हो और आप क्या सोच रहे होगे। सोच लो, उसके बाद I will let you know कि क्या मॉर्फोलॉजिकल डिफरेंस है। बच्चा एनाटॉमिकल डिफरेंस नहीं पूछ रही, मॉर्फोलॉजिकल डिफरेंस पूछ रही, मतलब देख करके कैसे बता सकते हो। तो जो सबसे इंपॉर्टेंट मॉर्फोलॉजिकल डिफरेंस है कि स्टेम का, बच्चों बहुत सारे बच्चे क्या सोच रहे होंगे कि रूट जमीन के अंदर होता है और स्टेम जमीन के ऊपर होता है। बच्चों ये डिफरेंस, अ, तुम सोच सही रहे हो बट ये सही नहीं है। हम आलू खाते हैं, है ना, हम अदरक खाते हैं, they are all what, they are all modified underground stem. तो स्टेम भी अंडरग्राउंड हो सकता है, हमेशा रूट अंडरग्राउंड हो ऐसा नेसेसरी नहीं है, तो ये तुम्हारा गलत हो जाएगा। बट स्टेम का एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है नोड और इंटरनोड की प्रेजेंस, जो रूट में आपको नहीं देखने को मिलेगी। ठीक है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे कि nodes, internodes, nodes, internodes, flower, fruit सीड, बड, ये सब यहाँ पर कुछ भी दिखाई नहीं देता है। बड किसका फीचर होता है? बड रूट का फीचर होता है, ठीक है। तो ये सारा कुछ यहाँ पर क्या होता है? एब्सेंट। ऑल्दो एक्सेप्शन है, मैं आगे बताऊंगी, बट बड रूट का फीचर नहीं होता, इसलिए आपको दिखाई नहीं देगा। एक्सेप्शन क्या है आगे पढ़ोगे। नेक्स्ट, आपने देखा होगा बच्चों, रूट में छोटी छोटी रूट हेयर्स होती हैं, है ना। क्या करती हैं वो? हमने पढ़ा हुआ इनका फंक्शन एनाटॉमी वाले चैप्टर में, they absorb water and minerals, transport में भी पढ़ा था, है ना। So they have outgrowth, outgrowth कैसी आउटग्रोथ होती है वो? यूनिसेलुलर आउटग्रोथ। और उस यूनिसेलुलर आउटग्रोथ का नाम क्या होता है? Root hairs. ये ऑलरेडी बता रखे हैं बच्चों एनाटॉमी वाले चैप्टर में कि ये यूनिसेलुलर होती है, बट फिर भी यहाँ पर लिख दिया है, ठीक है। कहाँ से निकलती है याद करो एनाटॉमी वाला चैप्टर, तो हमने पढ़ा था एपिडर्मिस है, है ना। ये क्या है? अगर हम रूट को कट करेंगे अंदर से, एनाटॉमी वाला चैप्टर पढ़ा हुआ है, तो एपिडर्मिस सबसे पहले दिखाई देता है। एपिडर्मिस के सेल की एक्सटेंशन होती है रूट हेयर। तो रूट हेयर कहाँ से निकल रहा है? एपिडर्मिस से। एपिडर्मिस कैसा टिश्यू है? आउटर मोस्ट टिश्यू है। कैसा टिश्यू है? आउटर मोस्ट टिश्यू है। तो अगर आपसे पूछा जाए इस रूट हेयर की ओरिजिन कैसी है, तो एंडोजीनस बोलोगे या एक्सोजीनस बोलोगे? ये रूट हेयर सबसे बाहर वाले टिश्यू से निकल जा रहा है, that means इसका ओरिजिन एक्सोजीनस है। एक्सो को एग्जिट से रिलेट करो, एग्जिट मतलब बाहर वाले टिश्यू से निकल जाना, ठीक है। तो इसकी ओरिजिन क्या लिखेंगे हम बच्चों? रूट हेयर की ओरिजिन, रूट हेयर की ओरिजिन हम लिखते हैं exogenous. Why? Since it arises from, since it arises from epidermis as shown in the diagram. उसके बाद आपने देखी होगी ऐसा नहीं है कि रूट एक ही है, उसके और ब्रांचेस भी होती हैं, लेटरल ब्रांचेस भी होती है। तो लेटरल ब्रांचेस कहाँ से निकलती हैं बच्चों? एपिडर्मिस पढ़ लिया, एपिडर्मिस के अंदर तुमने पढ़ा था कॉर्टेक्स, ठीक है। कॉर्टेक्स के अंदर तुमने पढ़ा था कि एंडोडर्मिस होता है, और एंडोडर्मिस के अंदर तुमने पढ़ा था कि पेरिसाइकिल नाम का एक लेयर मौजूद होता है। This is what pericycle. और मैंने एनाटॉमी वाले चैप्टर में भी पढ़ाया है कि पेरिसाइकिल का काम होता है, पेरिसाइकिल का काम क्या होता है? लेटरल रूट्स बनाना। तो हम ये बात लिखेंगे बच्चों कि जो रूट में लेटरल रूट्स निकलती हैं, प्लांट में लेटरल रूट्स निकलती हैं, लेटरल रूट्स कहाँ से आ रही हैं? It is arising from pericycle. अब पेरिसाइकिल तो अंदर का पार्ट है, ये तो स्टील रीजन का पार्ट है, स्टील तो अंदर की तरफ मौजूद है, तो अंदर से ये निकल रहा है लेटरल रूट। तो हम ऐसे ओरिजिन को हम क्या बोलते हैं? ऐसे ओरिजिन को हम, ऐसे ओरिजिन को हम क्या बोलते हैं? एंडोजीनस ओरिजिन। क्या बोलते हैं? एंडोजीनस ओरिजिन। ठीक है, इसके बाद बच्चों they show growth movement towards water, क्योंकि सॉइल में पानी डालते हैं हम, ठीक है, तो उनके तरफ भी रिस्पॉन्स शो करते हैं, तो हम इसको बोलते हैं they are positive hydrotropic. Tropic means growth movement, किसके तरफ ग्रोथ मूवमेंट शो कर रहे हैं? Towards water, so they are positive hydrotropic, hydrotropic. तो ये बातें किसकी हो गई बच्चों? रूट की, कि रूट का फीचर कैसा है, रूट हेयर्स कहाँ से आते हैं, लेटरल रूट्स कहाँ से आते हैं। Moving on to the next, हम बात करेंगे रूट के फंक्शन की। सो रूट का फंक्शन क्या है बच्चों? सबसे पहले आपको पता है कि रूट है जो एक पेड़ को पूरा बांध करके रख रहा है सॉइल से, है ना, तो इसकी वजह से प्लांट अपनी जगह पर टिका हुआ है और मोर ओवर वो क्या प्रोवाइड कर रहा है, वो स्ट्रक्चरल सपोर्ट प्रोवाइड कर रहा है, है ना। तो इसको हम लिखेंगे क्या प्रोवाइड करता है, सपोर्ट प्रोवाइड करता है, जिसको एंकरेज वर्ड के नाम से लिखा हुआ है एनसीईआरटी में। So it supports what, it provides what, it provides support और एंकरेज। और क्या काम करता है बच्चों, रूट के पास रूट हेयर्स होते हैं, तो अगर उनके पास रूट हेयर्स हैं बच्चों तो they gonna do what, they gonna do absorption of water and minerals. और ये सिंथेसाइज करते हैं बच्चों पीजीआर। पीजीआर क्या होते हैं? प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर, जिनको हम क्या बोलते हैं, फाइटो हार्मोन्स, जो नेसेसरी है प्लांट के ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए। तो these are some of the functions of root. Moving on to the next, हम बात करेंगे डिफरेंट रीजन्स ऑफ रूट। तो बच्चों क्या करते हैं ना, आप बनाओगे अपने से हाथ से डायग्राम, बहुत अच्छी बात है, बट आपको एज इट इज एनसीईआरटी के डायग्राम्स याद होने चाहिए, because they gonna remove the labelling, और इसको ए कर देंगे, इसको बी कर देंगे, इसको सी कर देंगे, इसको डी कर देंगे, ई कर देंगे, है ना, और आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा A B C D E. तो वो ना पोजीशंस भी नहीं चेंज करते, एरो भी वैसे ही रखते हैं, तो ये गायब कर देते। तो बच्चों एनसीईआरटी का डायग्राम्स याद रखना। तो हम देख सकते हैं जब हम रूट को बाहर से देखेंगे तो रूट में आपको तीन स्पेसिफिक रीजन्स दिखाई देते हैं, बिकॉज इट इज morphology, ठीक है। तो आपको ये वाला जो हिस्सा है, अब यहाँ पर ऊपर क्या है बच्चों, मान लो अगर ये सॉइल है तो ऊपर क्या होगा, ऊपर होगा पेड़, ठीक है, तो पेड़ की ये रूट है, ठीक है। तो इसके तीन हिस्से दिखाई दे रहे हैं, region, region of maturation, region of elongation and region of meristematic activity.
तीन रीजन होते हैं, ठीक है। आओ एक एक करके समझते हैं इन, इन मैच, इन सारे रीजन्स के बारे में। एक क्वेश्चन आता है बच्चों कि कौन सा वो रीजन होता है जहां पर हमें यूनिसेलुलर आउटग्रोथ देखने को मिलती है। तो यूनिसेलुलर आउटग्रोथ का नाम क्या होता है? रूट हेयर्स। तो आपको कहां पर देखने को मिल रहा है ये? Region of maturation. सो ये याद रखना लाइन, ठीक है, कि root hair is present in which area? It is present in the region of maturation. बच्चों हमने पीजीआर चैप्टर तो ऑलरेडी पढ़ रखा है, तो जब पीजीआर चैप्टर पढ़ा था तो उसमें बताया था कि मैच्योरेशन कब होती है। मैच्योरेशन होती है ना, डिफरेंशिएशन का रिजल्ट होता है, तो ऑब्वियसली आपको पता है कि मैच्योरेशन में आपको कैसे सेल्स मिलेंगे, highly differentiated and mature cells, ठीक है, highly differentiated and mature cells, और इन्हीं के पास प्रेजेंट होते हैं रूट हेयर्स, और रूट हेयर्स ही हैं जो पानी और मिनरल का एब्जॉर्प्शन कराते हैं फ्रॉम दी सॉइल। तो हम इसको लिखेंगे the cells of this region, cells of this region has undergone, undergone differentiation, differentiation and maturation. ये पॉइंट नंबर वन लिखोगे आप, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या है? दूसरा पॉइंट क्या है कि यहीं पर आपको किसकी प्रेजेंस दिखती है? रूट हेयर्स की प्रेजेंस, ठीक है। नेक्स्ट जो रीजन है that is region of elongation. सबसे पहले हमने किसके बारे में पढ़ा? रीजन ऑफ मैच्योरेशन के बारे में। अब हम पढ़ेंगे रीजन ऑफ इलोंगेशन। जैसे नाम से पता चल रहा है रीजन ऑफ इलोंगेशन, और बच्चों ये पहली बार हम नहीं पढ़ रहे हैं, ये सारा पॉइंट टू पॉइंट हमने लिखा हुआ है पीजीआर वाले चैप्टर में, जब हम फेजेस ऑफ ग्रोथ पढ़ रहे थे। तो फेजेस ऑफ ग्रोथ में सबसे पहला फेज हमने यही पढ़ा था। इसके बाद हम चले गए थे इलोंगेशन वाले फेज की तरफ, एनलार्जमेंट वाले फेज की तरफ, और उसके बाद हम मैच्योरेशन वाले फेज पर चले गए थे, ठीक है। तो बेसिक जो है वो तो ऑब्वियसली सेम होगा, ठीक है। तो रीजन ऑफ इलोंगेशन में क्या करता है, जो हमने फेज ऑफ इलोंगेशन में पढ़ा था, तो हमने पढ़ा हुआ है कि यहाँ के जो सेल्स होती हैं, यहाँ की जो सेल्स होती हैं, they are highly vacuolated, enlarged, और इनका काम क्या है? इनका काम होता है to increase the length, to increase the length of the root, ठीक है। इसके बाद आपको कौन सा रीजन दिखाई दे रहा है? इसके बाद आपको दिखाई दे रहा है रीजन ऑफ मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी। इसके बारे में भी हमने पढ़ा हुआ है बच्चों। इसमें एक वर्ड आ रहा है मेरिस्टेम। मेरिस्टेम का मतलब क्या होता है? Actively dividing cell. तो यहां पर क्या है? Meristems are present, Meristems are present का मतलब क्या है? Actively dividing cells are present. That means यहाँ पर जो सेल्स मौजूद हैं वो डिवाइड करते जा रहे हैं, डिवाइड करने की वजह से नए सेल्स बन रहे हैं, तो वो नए सेल्स को ऐड कर रहे हैं। ये रूट का एपेक्स है, तो यहाँ पर नए सेल्स को ऐड करता जा रहा है, तो it add new cells, it add new cells to root apex. बच्चों ये जो सेल है जो रीजन ऑफ मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी में है वो बार-बार डिवाइड कर रहे हैं, मतलब अभी भी ताज़ा बन रहे हैं, ठीक है, पहले भी पढ़ रखे हैं हम, ताज़ा बन रहे हैं, फ्रेश बन रहे हैं, तो ऑब्वियसली इनकी जो वॉल होगी वो कैसी होगी, वो थिन वॉल होगी, ठीक है। जस्ट अभी क्या करके आए हैं, कैरियोकाइनेसिस और साइटोकाइनेसिस, तो इनका जो न्यूक्लियस होता है वो कैसा होगा, वो बहुत प्रोमिनेंट होगा, तो लिख लो इसको प्रोमिनेंट न्यूक्लियाई। और जो साइटोप्लाज्म होगा वो कैसा होगा, वो डेंस साइटोप्लाज्म होगा। कैसा होगा बच्चों, डेंस साइटोप्लाज्म, ठीक है। तो ये तीन रीजन्स के बारे में एनसीईआरटी ने हमें बता रखा है। नेक्स्ट आपको दिखेगा बच्चों एक कैप लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है एपेक्स पर, ठीक है, कैप लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है एपेक्स पर। और आप किसके नजदीक देख रहे हो इसको, इसको देख रहे हो आप रीजन ऑफ मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी के नज़दीक देख रहे हो। और ये क्या करता है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। जैसे हम कैप पहन लेते हैं अपने आप को धूप से बचाने के लिए, है ना, हम भी अपने आप को बचा रहे हैं। सिमिलरली रूट कैप जो रूट के पास होता है ये भी इसको प्रोटेक्ट करके रखता है। तो इसके बारे में भी एक एक करके पॉइंट लिखेंगे। सबसे पहला पॉइंट हम लिख रहे हैं, it is thimble like structure. Thimble like structure, thimble like structure का मतलब क्या है, थिम्बल मतलब कैप लाइक स्ट्रक्चर है, प्रेजेंट एट किस प्लेस पर, रूट एपेक्स, ठीक है। एंड इट प्रोटेक्ट्स, वहां पर रह करके क्या कर रहा है, it protects root apex. Cell वाले चैप्टर में पढ़ा था हमने कि जो रूट का एपेक्स होता है, रूट कैप होता है, ये किसमें रिच होता है, ये रिच होता है गोल्जी बॉडी में। और गोल्जी बॉडी हेल्प करते हैं इनके इजी पेनिट्रेशन में सॉइल के अंदर, क्योंकि गोल्जी बॉडी म्यूसिलेज सिक्रीट करते हैं, चिपचिपा सा मटेरियल सिक्रीट करते हैं और रूट को लुब्रिकेट कर देते हैं। प्रॉपरली लुब्रिकेट होने की वजह से वो आसानी से एंट्री मार सकता है सॉइल के अंदर, पेनिट्रेट कर सकता है अंदर। नहीं तो अगर रिजिड होगा तो टूटने का चांस है। और एक बार ये वाला सॉफ्ट टेंडर पार्ट टूट गया तो आपको पता है, अ, ये सारा जो इनका फंक्शन है रूट कैप का, और हो सकता है रूट कैप टूटे तो मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी में फर्क आ जाए। सो यस, इस सब पर्पस के लिए हमारे पास क्या प्रेजेंट होता है, रूट कैप प्रेजेंट होता है। So these are some of the regions of the root, और हमने रूट कैप के बारे में भी पढ़ लिया है। अब हम किसके बारे में बात करेंगे बच्चों, अब हम बात करेंगे different types of the root, different types of the root.
तो रूट तीन टाइप्स का होता है बच्चों, tap root, fibrous root, tap root होता है, फाइब्रस रूट होता है एंड एडवेंटिशियस रूट होता है। फाइब्रस रूट होता है एंड एडवेंटिशियस रूट होता है। फर्क क्या है? देखो, हमने बोला रूट कहाँ से निकलते हैं? रेडिकल से निकलते हैं। तो टैप रूट हम कब बोलते हैं? टैप रूट वो रूट होता है जो कहाँ से ओरिजिनेट होता है, जो कहाँ से ओरिजिनेट होता है बच्चों? रेडिकल से। तो यहाँ पर लिखेंगे फ्रॉम रेडिकल। और रेडिकल क्या बनाता है? Radical is going to form primary root, it is going to form primary root. और प्राइमरी रूट ऐसा नहीं है कि बनने के बाद गायब हो जाएगा, टेम्पररी नहीं है। This primary root is permanent in them. For example let's look, let's have a look of the diagram. ये देखो, ये है टैप रूट। तो आपको ये बड़ी सी क्या दिख रही है, एक मेन रूट दिखाई दे रही है, प्राइमरी रूट, ठीक है। इसके साइड में लेटरल ब्रांचेस भी होती हैं, ठीक है। सेकेंडरी निकलता है, सेकेंडरी से और ब्रांच होकर के टर्शरी, ऐसे बहुत छोटे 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 आपको क्या दिखाई देते हैं, रूटलेट्स दिखाई देते हैं, ठीक है। तो जिस भी पेड़ में रेडिकल से निकले क्या एक मेन रूट, जिसको हम क्या बोलते हैं बच्चों, जिसको हम बोलते हैं प्राइमरी रूट, ठीक है। और ये जनरली किस में होता है बच्चों, आप ऊपर एग्जाम्पल देख सकते हो, ये जनरली होता है हमारे डाइकॉट सिस्टम में, जैसे मस्टर्ड हो गया, ठीक है, पीपल हो गया, तो उसको हम क्या बोलते हैं, टैप रूट सिस्टम। तो आओ बच्चों इस बात को लिखते हैं, ठीक है, कि from radicle primary root, primary root से क्या निकलते हैं, लेटरल ब्रांचेस। क्या निकलते हैं बच्चों, लेटरल ब्रांचेस, ठीक है। जैसे एक ये निकला, दिस इज प्राइमरी, प्राइमरी से निकल जाए सेकेंडरी, फिर टर्शरी, फिर क्वाटर्नरी, और जैसे छोटे छोटे रूटलेट्स, ठीक है। तो इन सबको मिला के हम क्या बोलेंगे, primary plus secondary plus tertiary and so on, they form tap root system, they form tap root system. और ये किसमें मिलते हैं बच्चों, they are present in dicot plants. For example I am writing the example of mustard plant, जिसका एनसीईआरटी में हमारे डायग्राम भी बना हुआ है, ठीक है, सबसे पहले वाले पेज पर, ठीक है। नेक्स्ट हम किसकी बात करेंगे बच्चों, नेक्स्ट हम बात करेंगे फाइब्रस रूट की। तो फाइब्रस रूट में एक वर्ड आ रहा है फाइबर, तो यहाँ पर ऐसे क्यों बोला जा रहा है, देखो ये भी कहाँ से निकलते हैं? ये भी निकलते तो रेडिकल से ही हैं। तो रेडिकल क्या करेगा? रेडिकल का काम है एक मेन रूट बनाना। क्या बनाना? उस मेन रूट को हम क्या बोलते हैं? प्राइमरी रूट बनाना। बट दिक्कत ये होती है कि यहाँ का जो प्राइमरी रूट रेडिकल बनाता है वो क्या होता है? वो टेम्पररी होता है। Therefore, therefore it gets replaced by, it get replaced by number of fiber like roots. और ऐसे रूट्स को हम क्या बोलते हैं? फाइब्रस रूट्स। जैसे फॉर एग्जाम्पल मोनोकॉट्स में जितने भी मोनोकॉटिलिडनस प्लांट है, अगर आप राइस का देखोगे, वीट का देखोगे, तो उसमें आपको इसी तरीके का रूट दिखाई देता है। मैं एग्जाम्पल में लिख दे रही हूँ wheat, wheat is a monocot. ठीक है, तो हम देखते हैं कि डाइकॉट्स में कैसा सिस्टम दिखाई देता है, टैप रूट। मोनोकॉट्स में कैसा सिस्टम दिखाई देता है, मोनोकॉट्स में दिखाई देता है फाइब्रस रूट। इसके अलावा कुछ ऐसे प्लांट्स हैं बच्चों जिनके पास additional different type of root present होता है, that is adventitious. Adventitious जैसे फॉर एग्जाम्पल, पहले तो डिफाइन करो एडवेंटिशियस है क्या। एडवेंटिशियस वो रूट होता है formed from, formed from other than radicle. Radicle के अलावा कोई भी पार्ट रूट बना दे, वो रूट क्या कहलाएगा? एडवेंटिशियस। देखो रेडिकल से रूट बनने वालों का नाम हमने लिख लिया है, अगर रेडिकल कंट्रीब्यूट ना करे, ठीक है, ऐसे रूट को हम क्या बोलते हैं? एडवेंटिशियस। जैसे फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल यार बरगद का पेड़ सबने देखा होगा, मान लो बरगद का पेड़ बना दिया यहाँ पर, है ना। अब बरगद का पेड़ बच्चों इतना छोटा तो होता नहीं है ऑब्वियसली, लेकिन बोर्ड पे तो इतना ही छोटा बनाना पड़ेगा ना। ये बरगद का पेड़ है, ठीक है। तो बरगद क्या है, जो बैंयन ट्री होता है वो तो डाइकॉट होता है, ठीक है। डाइकॉट के पास अपना टैप रूट वाला सिस्टम तो होगा ही, टैप रूट तो है इनके पास, चलो कोई प्रॉब्लम नहीं। बट आपने देखा होगा ना बरगद का पेड़ कितना ह्यूज होता है, कितना विशाल होता है, और इनकी लाइफ स्पैन भी बहुत बड़ी है, बहुत बड़ी लाइफ स्पैन है, है ना। तो इतने ले-, बड़ी लाइफ स्पैन में धीरे धीरे ये और मोटे होते चले जाते हैं, क्योंकि सेकेंडरी ग्रोथ करते जाएँगे और मोटे होते चले जाएँगे। अब इतने भारी शरीर को, जैसे हमारा वेट कौन उठा रहा है, हमारे पैर, है ना। अब हम भी ऊपर से ह्यूज होते चले जाए, पैर तो उतना ही पतला है तो संभाल पाएगा नहीं, है ना। सिमिलरली बरगद का पेड़ इतना बड़ा होते चला जा रहा है, अपनी मोटापा इंक्रीज करते चला जा रहा है, तो उसको भी एडिशनल सपोर्ट की जरूरत पड़ती है। तो उन केसेस में क्या होता है कि ये जो एरियल ब्रांचेस है ना, ये एरियल स्टेम है, ये रूट प्रोड्यूस करना शुरू कर देते हैं। आपने देखा होगा रूट्स को लटकते हुए, तो इन लटकने वाले रूट्स को जो कहाँ पर मिलते हैं, बरगद के पेड़ में, उनको हम क्या बोलते हैं, उनको हम बोलते हैं हैंगिंग रूट्स।
हैंगिंग रूट्स, या क्या बोलते हैं, प्रॉप रूट्स। तो बच्चों ये जो हैंगिंग रूट्स बने हैं बरगद के पेड़ में, क्या ये रेडिकल ने बनाए हैं? नहीं, रेडिकल तो नीचे रहता है जमीन के अंदर, ये तो ऊपर से आ रहे हैं। दैट मीन्स कौन बना रहा है? स्टेम बना रहा है। दैट मीन्स स्टेम तो रेडिकल नहीं है ना। कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर ये जो रूट बना वो रेडिकल से नहीं बना, तो जो रूट रेडिकल से नहीं बने वो क्या बन जाता है? एडवेंटिशियस रूट। क्यों बनाए? धीरे धीरे ग्रो करेगा और सॉइल में धंस जाएगा, तो इनको एडिशनल सपोर्ट मिल जाएगी। इसी तरीके का जैसे गन्ना अगर देखा होगा, मान लो ये गन्ना है, गन्ना की स्टेम है, ठीक है, और ये क्या है, ये सॉइल है। तो गन्ने के प्लांट में, मेज के प्लांट में क्या होता है, आपने देखा होगा, ये इसको क्या बोलते हैं बच्चों, नोड। ये क्या है, नोड है। दो नोड के बीच में जो स्पेस होती है हम उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं इंटरनोड। इंटर मीन्स बिटवीन। तो ये स्पेस कहाँ पे प्रेजेंट है, बिटवीन टू नोड्स। तो इनके में क्या देखा गया है, इनकी जो रूट निकलती है वो नोड से निकलती है, वो नोड जो जमीन के बहुत नजदीक है। सबसे नीचे वाला नोड, नोड क्या है, स्टेम का पार्ट है ना, वो सबसे नीचे वाला नोड जो ग्राउंड के एकदम नजदीक हो, वहां से रूट निकलना शुरू हो जाता है। ऐसे रूट को हम बोलते हैं स्टिल्ट रूट। तो ये रूट कहाँ से निकला, ये तो स्टेम से निकल रहा है, रेडिकल से निकल नहीं रहा, तो ये भी रूट क्या है, एडवेंटिशियस रूट है। ठीक है, मैंने डायग्राम बना दिया है बट मैं आपको ओरिजिनल डायग्राम दिखा देती हूँ। ये देखो बरगद का ये जो पेड़ है, इसमें इतने सारे जो लटक रहे हैं, these all are what, these all are roots, hanging roots, prop roots. ठीक है, जो ब्रांचेस है स्टेम से निकल रही हैं, ये क्या है सारे के सारे स्टेम है, एरियल ब्रांचेस है। ठीक है, तो जो प्रॉप रूट्स है वो एरियल ब्रांचेस से निकलता है जो स्टेम का हिस्सा है, इसीलिए ये एडवेंटिशियस रूट है। यहाँ पर देखो ये नोड है, ठीक है, तो जो नजदीक होते हैं नोड जमीन के, वहां से ये रूट निकलना शुरू हो रहा है। ऐसे रूट को हम स्टिल्ट रूट बोलते हैं। और स्टिल्ट रूट किसका एग्जाम्पल है, क्योंकि स्टेम से निकल रहा है, नोड से निकल रहा है, तो ये भी एडवेंटिशियस रूट का एग्जाम्पल है। और इनके बारे में पतले पतले फाइबर लाइक रूट, तो फाइबरस रूट मोनोकॉट से मिलते हैं, ये हमने ऑलरेडी पढ़ लिया है। तो मैंने देखो एग्जाम्पल्स लिखवा दिया है बच्चों। ये प्रॉप रूट किसका एग्जाम्पल है, बैंयन ट्री। ठीक है, ये किसका एग्जाम्पल है, मेज और शुगर केन। और एनसीईआरटी ने और एग्जाम्पल्स लिखे हुए हैं बच्चों, फॉर एग्जाम्पल मॉन्स्टेरा, ठीक है, एंड ग्रासेस, उसमें भी आपको रेडिकल से रूट नहीं मिलेगा, so that root will be called as adventitious root. ठीक है, ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट चलते हैं बच्चों मॉडिफिकेशन की तरफ। तो हमने टाइप्स पढ़ लिया, अब हम मॉडिफिकेशन पढ़ेंगे। तो मॉडिफिकेशन सबसे पहले हम कंप्लीट करेंगे टैप रूट का। किसका? टैप रूट का। तो tap root gets modified for three purposes. पहला पर्पस क्या है? खाने को स्टोर करना। क्या करना? खाने को स्टोर करना। तो कौन-कौन से फूड है बच्चों जो आप खाते हो and that is nothing but a modified root. तो जो हम गाजर खा रहे हैं, मूली खा रहे हैं, टर्निप खा रहे हैं, बीट खा रहे हैं, वो सारा का सारा क्या है? रूट ही तो है, ठीक है। जब रूट मॉडिफाई हो जाए किस पर्पस के लिए? खाने को स्टोर करने के लिए, एक्यूमुलेट करने के लिए, तो हम उसको बोलते हैं मॉडिफाइड रूट, ठीक है। तो मॉडिफाइड कौन-कौन सा टैप रूट है जो मॉडिफाई हो जाता है खाने को स्टोर करने के लिए? So that is radish. Radish is a modified root हम जो खा रहे हैं। Carrot is a modified root जो हम खा रहे हैं। Turnip is a modified root जो हम खा रहे हैं, ठीक है। Beet is a modified root हम जो खा रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो फंक्शन है that is for the purpose of respiration, that is the purpose of respiration. होता क्या है, क्यों रूट्स को रेस्पिरेशन कराने के लिए मॉडिफाई होना पड़ रहा है? जैसे in mangroves, in mangroves for example, एक मैंग्रोव का एग्जाम्पल लिख रहे हैं बच्चों, दैट इज राइजोफोरा। अब मैंग्रोव्स कहाँ पर मिलते हैं बच्चों? ये जो मैंग्रोव्स है ना, ये मिलते हैं सलाइन कंडीशन में। सलाइन कंडीशन मतलब सॉल्टी कंडीशन, सॉल्टी एरियाज में मिलते हैं, ठीक है। और सॉल्टी एरियाज में क्या होगा? एन एरोबिक कंडीशन प्रेजेंट होगी सॉइल में, एन एरोबिक कंडीशन प्रेजेंट होगी सॉइल में। तो यार अगर ऐसे पेड़ सलाइन एरियाज में मिल रहे हैं, है ना, अगर ऐसे पेड़ सलाइन एरियाज में मिल रहे हैं तो उनकी जड़ें अगर ऐसे सॉइल में मौजूद हों तो उनके उन, उन जड़ों को तो ऑक्सीजन मिलेगा ही नहीं। और आपको पता है ऑक्सीजन बहुत ज़रूरी है उनकी ग्रोथ के लिए, प्रॉपर डेवलपमेंट के लिए रूट हेयर्स का। तो फ़ायदा क्या है? तो ये अपनी जड़ों को अंदर रखते ही नहीं है। आप देखो, आपको एक डायग्राम दिखाती हूँ, ये देखो, ठीक है, ये देखो, ये जो ऐसे कांटे की तरह वर्टिकली अपवर्ड दिखाई दे रहा है ना, ये वाला स्ट्रक्चर जो ऐसे कांटे की तरह है, ये मॉडिफाइड रूट है। मॉडिफाइड, मॉडिफाइड रूट क्यों मॉडिफाई हुए हैं? For the purpose of respiration. और ऐसे रूट को क्या बोलते हैं? निमेटोफोर बोलते हैं। तो और इस बात को लिखते हैं बच्चों कि मैंग्रोव्स, जैसे फॉर एग्जांपल राइजोफोरा, ये कहाँ पर मिलते हैं? They are present in saline condition, salty areas में। तो वहां पर कैसी कंडीशन मौजूद है? Anaerobic condition. Therefore They produce, they produce respiratory roots, respiratory roots. Respiratory roots का नाम क्या है? रेस्पिरेटरी रूट्स का नाम है, it is known as nematophores. क्या बोलते हैं उसको? निमेटोफोर्स। ये जो निमेटोफोर्स हैं, ठीक है, ये आप देख सकते हो अगेंस्ट द ग्रेविटी ग्रो कर रहे हैं। So it is negative geotropic. क्या है ये बच्चों? Negative geotropic. Why? It is growing vertically upward against the gravity, growing vertically upward. नीचे की तरफ क्यों नहीं ग्रो किया रूट ने? क्योंकि अंदर सॉइल ही नहीं है, ये मर जाएँगे बिना ऑक्सीजन के। सॉइल तो है, सॉरी, अंदर ऑक्सीजन ही नहीं है, ये मर जाएँगे बिना ऑक्सीजन के, इसीलिए अपने आप को ये बाहर की तरफ ग्रो कर रहे हैं, सो that ये रेस्पायर तो कर सके, इनको ऑक्सीजन तो मिल सके। तो वहां पर ऐसे रूट को जो मॉडिफाई हुआ रेस्पिरेशन को, हम उसको बोलते हैं निमेटोफोर्स। कहाँ पर मिलते हैं? राइजोफोरा। 2018 में एक क्वेश्चन आया था बच्चों कि निमेटोफोर्स किस तरीके के प्लांट्स में मिलते हैं, हेलोफाइट्स में, जीरोफाइट्स में, मीजोफाइट्स में, किस तरीके के प्लांट में मिल रहे हैं? तो बच्चों ये बात आपको पता होनी चाहिए, वो प्लांट जो सलाइन या सॉल्टी कंडीशन में मिले, इन प्लांट्स को क्या बोलते हैं? इन प्लांट्स को हम हेलोफाइट्स बोलते हैं, ठीक है। तो मैंग्रोव्स कौन से कैटेगरी में आता है? हेलोफाइट्स में। जैसे पानी वाले प्लांट्स को हम क्या बोलते हैं? हाइड्रोफाइट्स। वैसे सॉल्टी एरिया वाले प्लांट्स को हम क्या बोलते हैं? हम बोलते हैं हेलोफाइट्स, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट आ जाओ बच्चों, हम पढ़ेंगे दूसरा function, that is nodulated root. अभी अभी जस्ट हमने एक चैप्टर पढ़ा था ना, क्या पढ़ा था हमने वो चैप्टर? हमने पढ़ा था कि नोड्यूल्स किस पर्पस के लिए चाहिए बच्चों? नोड्यूल्स चाहिए नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए, है ना। राइजोबियम का एग्जाम्पल लिया था। तो नोडुलेटेड रूट्स क्या होते हैं? Nodulated roots are that root which fixes nitrogen, that fixes nitrogen, ठीक है। कहां पर पढ़ा था नोड्यूल का एग्जाम्पल? हमने जो केस पढ़ा था वो लेग्यूमिनस प्लांट में पढ़ा था। लेग्यूमिनस प्लांट्स डाइकॉट होते हैं, तो डाइकॉट में कैसा रूट होता है? टैप रूट होता है। That means nodule बनाने के लिए टैप रूट ने मॉडिफाई किया है। सो, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि nodulated roots modified tap root होते हैं, एडवेंटिशियस होते हैं, तो they are modified tap root only. किस पर्पस के लिए मॉडिफाई हुए हैं? फॉर दी नाइट्रोजन फिक्सेशन। और एग्जाम्पल भी लिख लिया कहाँ पर मिलते हैं, तो हमने एग्जाम्पल भी लिख लिया है, they are present in leguminous plant, जो कि एक डाइकॉट प्लांट है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं बच्चों, हम बात करेंगे एडवेंटिशियस रूट के मॉडिफिकेशन की, ठीक है। मैं जानबूझ के आपको अलग-अलग बता रही हूँ, सिर्फ साथ में रूट का मॉडिफिकेशन पढ़ाती तो शायद कंफ्यूजन हो सकता था, अलग-अलग पढ़ोगे तो ऐसा कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। तो एडवेंटिशियस रूट किस किस पर्पस के लिए मॉडिफाई होगा? खाने के लिए, ठीक है, दूसरा मॉडिफिकेशन होगा सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए, जो हमने ऑलरेडी पढ़ा। और तीसरा कुछ स्पेशल फंक्शन है, I will let you know, ठीक है, कुछ स्पेशल फंक्शन के लिए भी मॉडिफाई होते हैं, I will let you know. तो सबसे पहले फूड, तो जो हम स्वीट पोटैटो खा रहे हैं ना बच्चों, स्वीट पोटैटो भी एक रूट है। कौन सा रूट का मॉडिफिकेशन है ये? ये एक एडवेंटिशियस रूट का मॉडिफिकेशन है। और यही क्वेश्चन आया था, यही क्वेश्चन आया था 2018। 2018 में दो क्वेश्चन आपको मिलेंगे, और ये मिलेंगे आपको एक पोटैटो वाले पर और हेलोफाइट्स पर। और भी पी वाई क्यूज जो पूछे हुए हैं रिसेंट ईयर में इस टॉपिक से, वो मैंने लास्ट में ऐड कर रखा है, वी विल डिस्कस दैट, ठीक है। नेक्स्ट, सपोर्ट के लिए तो हमने पढ़ ही लिया, प्रॉप होता है और हैंगिंग रूट्स होता है, वो भी तो एडवेंटिशियस रूट थे ना, क्यों बने? सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए। पर्पस क्या था उनका? सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए। तो कहाँ पर मिलते हैं? बैनियन ट्री में। फिर हमने स्टिल्ट रूट पढ़ा था, कहाँ पर पढ़ा था? मेज में, शुगर केन में, ठीक है। तो ये भी क्यों बने थे बच्चों? ये बने थे सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए। कैसे रूट थे? एडवेंटिशियस। फिर है स्पेशल फंक्शन। स्पेशल फंक्शन में आपको एक ही पढ़ाऊंगी बच्चों, दैट इज एपीफाइलस रूट, और ये काम भी आएगा ट्वेल्थ में, एपीफाइलस रूट। एपीफाइलस रूट, ये जो एपीफाइलस है, एपी का मतलब क्या है बच्चों? एपी का मतलब होता है अपॉन, और फिल वर्ड रिलेट करना है किससे? फिल वर्ड रिलेट करना है आपको लीव से, फिल वर्ड रिलेट करना है आपको लीव से, ठीक है। Okay, so epi means upon, phil मतलब लीफ। बच्चों एक प्लांट होता है, कौन सा प्लांट होता है? ब्रायोफाइलम। कौन सा प्लांट होता है? ब्रायोफाइलम। शायद आपने देखा भी होगा। उसमें क्या होता है, जैसे इसकी पत्ती ना इस तरीके की होती है, इस तरीके की इसकी पत्ती होती है, तो इसमें बड़े सारे मार्जिन्स प्रेजेंट होते हैं। एस, ये क्या है? ये जो आपको कट्स दिखाई दे रहे हैं ये क्या है बच्चों? मार्जिन्स है। तो इस मार्जिन पर, इस मार्जिन पर बड बन सकता है। क्या बन सकता है? बड बन सकता है। और ये बड फिर क्या बना लेता है? रूट बना लेता है, और ऊपर की तरफ नया शूट प्रोड्यूस कर देता है। दैट मीन्स ब्रायोफाइलम, अगर आपके पास एक पौधा है और एक पौधे में अगर 100 लीफ है, तो आप सोचो 100 लीफ से तुम कितना ब्रायोफाइलम पैदा कर सकते हो, है ना। क्यों? क्योंकि हर मार्जिन पर बड बन सकता है बच्चों, हर मार्जिन पर बड बन सकता है। और बड कहाँ पर बन रहा है? लीफ पर बन रहा है। तो रूट भी कहाँ पर बन रही है? लीफ पर बन रही है। तो ये जो रूट बनी बच्चों, ये जो रूट बनी, ये टैप है, फाइब्रस है, एडवेंटिशियस है, है क्या ये?
ये एक एडवेंटिशियस रूट है क्योंकि ये लीफ पर बन रही है अदर देन रेडिकल। और ये एडवेंटिशियस रूट हेल्प किसमें कर रही है? ये एडवेंटिशियस रूट हेल्प कर रही है रिप्रोडक्शन में। किस तरीके के रिप्रोडक्शन में? वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन में, ठीक है। किस तरीके के रिप्रोडक्शन में? Vegetative reproduction. तो एडवेंटिशियस रूट कभी कभार स्पेशल फंक्शन के लिए भी मॉडिफाई हो सकते हैं, और वो स्पेशल फंक्शन क्या है यहाँ पर? रिप्रोडक्शन। और इस तरीके का रिप्रोडक्शन मेथड कहाँ पर मिलता है? ब्रायोफाइलम में। ब्रायोफाइलम में जो रूट है ये एक एडवेंटिशियस रूट है, ठीक है, क्योंकि ये रूट लीफ के ऊपर ग्रो कर रही है, इसको हम बोलते हैं एपीफाइलस रूट। एपी मतलब ऊपर, फाइल का मतलब लीफ। तो ये एक, अ, मॉडिफिकेशन है किसका बच्चों? ये मॉडिफिकेशन है हमारे रूट का। नेक्स्ट जो हम पढ़ेंगे that is stem, that is stem. तो आओ फटाफट पढ़ते हैं बच्चों स्टेम के बारे में। तो स्टेम और रूट का जो कैरेक्टरिस्टिक फीचर है वो अभी मैंने आपको बताया क्या है, वो अभी मैंने आपको बताया। ओके, सो अभी हमने पढ़ा था ना बच्चों कि कैसे डिफ्रेंशिएट करोगे आप। आप डिफ्रेंशिएट करते हो because of the presence of nodes and internodes. तो ये बात लिखेंगे बच्चों कि nodes and internodes present. Nodes internodes क्या होता है बच्चों, अभी बताया था जस्ट थोड़ी देर पहले, ठीक है। इसके अलावा अगर आपके पास घर में, अ, यंग तुलसी होती है बच्चों, तो आपको पता है यंग जो स्टेम होती है that is green in colour, क्योंकि उस टाइम पर लीव्स इतनी है नहीं तो फोटोसिंथेसिस का काम थोड़ा बहुत वो परफॉर्म कर सके। बट अगर आप आम का पेड़ देखो, पीपल का पेड़ देखो, तो जो उनकी मेन ट्रंक है वो स्टेम में किस कलर का होता है? मेच्योर स्टेम ब्राउन कलर का होता है। तो इस बात को लिखते हैं बच्चों, चलो, जो यंग स्टेम होगी, young stem the colour would be green and the mature stem, mature stem का कलर कैसा होता है बच्चों? ब्राउन। और स्टेम का फीचर होता है क्या कैरी करना? बड को कैरी करना। व्हाट इज बड? बड एक अंडर डेवलप्ड शूट है, अंडर डेवलप्ड शूट, या आप इसको कह सकते हो it is the compact structure of the shoot, ठीक है। तो इस चीज को लिखते हैं बच्चों, कॉम्पैक्ट कह लो या condensed, it is condense shoot. और बड बन कहाँ रहा है उसके बेसिस पर we gonna study three types of bud. We gonna study three types of bud. सबसे पहले एक्सिलरी बड हम पढ़ेंगे, ठीक है, लेट, अ, एपिकल बड पढ़ेंगे, और तीसरा हम क्या पढ़ेंगे? एडवेंटिशियस। ये तीनों मैंने किस बेसिस पर बताए? On the basis of location, on the basis of location, ठीक है। जैसे ये जो एक्सिलरी बड है, हमने इसके बारे में थोड़ा बहुत ऑलरेडी पढ़ रखा है पीजीआर में। ये मान लो बच्चों आपका क्या है, मेन स्टेम है, और मेन स्टेम पर ये क्या मौजूद है, नोड है। This is node. Node जो होता है बच्चों, हमें पता है नोड के आसपास कौन से मेरिस्टेम होते हैं, इंटरकैलरी मेरिस्टेम। और अगर कोई चीज़ नई बनानी है तो वो हमेशा मेरिस्टेम ही बना सकता है, इसीलिए कोई नई चीज़ बननी होती है तो वो नोड से आती है, चाहे वो कोई नई ब्रांचेस हो या कोई नई लीव्स हो। तो ये नोड क्यों कोई नया चीज़ बना सकता है, बिकॉज इस नोड के पास एबिलिटी होता है साइड में एक बड बनाने का, ठीक है। और ये बड, ये बड जो नोड पर बनती उसी को क्या बोलते हैं हम, एक्सिलरी बड। तो हम इसको कैसे डिफाइन करते हैं, the bud which is present on node. और ये साइड में बनी है तो यहीं से लेटरल ब्रांचेस भी निकल सकती है, लेटरल ब्रांचेस भी निकल सकती हैं। एंड फॉर दिस रीजन हम इसको लेटरल बड भी बोल सकते हैं। तो एक्सिलरी बड को एक्सिलरी बड भी बोल सकते हो, लेटरल बड भी बोल सकते हो, ठीक है। कैसे डिफाइन करते हैं, the bud which is present which arises on node, ठीक है। टर्मिनल क्या होता है बच्चों, टर्मिनल मतलब एकदम एंड, जैसे स्टेशन का एक टर्मिनल पॉइंट है, वहां जाकर के मेट्रो रुक जाती है। बस के भी टर्मिनल्स होते हैं, वहां जाके बस रुक जाती है। दैट मीन्स टर्मिनल बड क्या होगा, अगर ये स्टेम है तो स्टेम का टर्मिनल पॉइंट क्या है, ये पॉइंट, यहां पर आपको क्या दिख जाए, बड दिख जाए। So bud present at terminal, present at terminal और प्रेजेंट एट एपेक्स, ठीक है। ऐसे बड को हम टर्मिनल या एपिकल बड बोलते हैं। एडवेंटिशियस बड हम कब बोलते हैं, bud present on other than node. अगर नोड के अलावा कहीं पर भी बड दिखे तो वो हमारा क्या बन जाता है, एडवेंटिशियस बड बन जाता है। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल बच्चों, अभी हमने पढ़ा था, अभी हमने क्या पढ़ा था, एक लीफ पढ़ी थी, है ना, कौन सी लीफ, ब्रायोफाइलम की लीफ। और वो ब्रायोफाइलम की लीफ की जो मार्जिन थी, लीफ मार्जिन है ना ये, this is what, this is leaf margin. इस लीफ के मार्जिन्स पर बड की फॉर्मेशन हो जाती है। तो ये बड कहाँ पर बन रहा है, लीफ पर बन रहा है, नोड पर तो बन नहीं रहा। तो ये भी कैसा बड है, ये भी एक एडवेंटिशियस बड है। ये बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है बच्चों, इवन ट्वेल्थ के टॉपिक में भी, ठीक है। तो ये कैसा बड है, एडवेंटिशियस बड है। ये एडवेंटिशियस बड कहाँ पर बना है, लीफ पर बना है। लीफ के लिए वर्ड हम इस्तेमाल करते हैं फोलियर, तो हम ऐसे बड को फोलियर बड भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, फोलियर बड भी बोलते हैं, ठीक है। और बच्चों एक और चीज आपको बताती हूँ, वैसे तो रूट का फीचर नहीं होता है, दूसरा टाइप बता रही हूँ एडवेंटिशियस का। रूट, मान लो ये रूट है, दिस इज रूट, तो रूट का फीचर नहीं होता है बड को रखना, बट किसी किसी पौधे में रूट में बड दिख जाता है, तो ऐसे बड को हम क्या बोलते हैं? रेडिकल बड। ठीक है, क्योंकि ये भी नोड के अलावा कहीं पर बन रहा है, ठीक है, रूट में बन रहा है, तो ये भी कैसा टाइप है? ये भी एडवेंटिशियस बड का टाइप है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल डहेलिया, डहेलिया या शीशम होता है ना बच्चों, शीशम की लकड़ी मार्केट में बिकती है, ठीक है, उसके रूट में भी आपको बड्स दिखाई दे जाते हैं, that is also radical bud. वैसे तो रेडिकल बड्स बहुत रेयर होते हैं क्योंकि रूट का फीचर नहीं होता बड को कैरी करना, ना ही तो लीफ का फीचर है, ठीक है, जनरली स्टेम का फीचर होता है, बट येस रेडिकल बड्स दिख सकते हैं, रूट में बड्स दिख सकते हैं। तो हमने तीनों टाइप्स ऑफ बड डिस्कस कर लिया है। अब हम क्या डिस्कस करेंगे बच्चों? अब हम डिस्कस करेंगे स्टेम के फंक्शंस। ठीक है, क्या डिस्कस करने वाले हैं हम? हम डिस्कस करने वाले हैं स्टेम के फंक्शंस। तो क्या-क्या फंक्शन हो सकते हैं बच्चों? ये क्या-क्या बियर करता है? ये बियर करता है बड को, जो हम लीव्स देख रहे हैं और लीव्स फोटोसिंथेसिस होती है, ठीक है, फ्रूट जो हम खा रहे हैं, ठीक है, ये सारा का सारा कहाँ पर लग रहा है? स्टेम पर ही तो लग रहा है। और स्टेम इनको क्या प्रोवाइड कर रहा है? सपोर्ट प्रोवाइड कर रहा है। ठीक है, स्टेम के थ्रू ही खाना, मिनरल सब कुछ ट्रांसपोर्ट हो रहा है, तो they also help in transportation, they also help in transportation. ठीक है, पानी का, मिनरल्स का, ठीक है, अगर लीव से रूट तक आना है तो वो भी वाया स्टेम के थ्रू आएगा। ठीक है, और अगर यंग स्टेम है तो ग्रीन है, और अगर वो ग्रीन है तो वो फोटोसिंथेसिस भी कर सकता है। तो ये कुछ फंक्शन है जो हमारी एनसीईआरटी ने बच्चों लिखे हुए हैं। ठीक है, so these are some of the functions of stem. Next हम क्या पढ़ेंगे बच्चों? नेक्स्ट हम पढ़ेंगे स्टेम के मॉडिफिकेशन। स्टेम के मॉडिफिकेशन। तो हमने स्टेम को तीन हिस्से में डिवाइड किया है। स्टेम को तीन हिस्से में डिवाइड किया है। वो स्टेम जो जमीन के अंदर मिले, अंडरग्राउंड, जो जमीन के बिल्कुल नजदीक मिले जैसा घास में होता है तो that is sub aerial stem, जो बहुत पतली होती है, इतनी टफ होती नहीं, रिजिड नहीं होती। और वो स्टेम जैसे बहुत वुडी पेड़ में मिलता है, आम के पेड़ में मिलता है, हम उसको एरियल स्टेम के नाम पर पढ़ेंगे। अ, या तुम ऐसा कह सकते हो जो हमारे कैक्टस में मिल रहा है, ठीक है, जो थोड़ा एयर में है, हवा में है, थोड़ा ग्राउंड से दूर है, उसको हम भा-, डिवाइड किए हैं एरियल स्टेम। तो तीन स्टेम के बारे में पढ़ेंगे, उनका मॉडिफिकेशन पढ़ेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे अंडरग्राउंड स्टेम। तो अंडरग्राउंड स्टेम में सबसे पहले जो हम पढ़ने वाले हैं बच्चों मॉडिफिकेशन, दैट इज ट्यूबर। जब एक अंडरग्राउंड स्टेम मॉडिफाई हो जाएगा खाने को स्टोर करने के लिए, तो उसका एक टाइप होता है ट्यूबर। और ट्यूबर सबको पता है बच्चों, ये आलू है, ठीक है, इसका एग्जाम्पल पोटैटो ही है, तो लिख देते हैं पोटैटो। पोटैटो का साइंटिफिक नेम क्या है? सोलेनम Solanum tuberosum, scientific name is Solanum tuberosum, ठीक है। तो आप ये देखो, ये आलू का पौधा है, ठीक है। आप देखो जो टर्मिनल पोर्शन है, टर्मिनल पोर्शन अंडरग्राउंड स्टेम का है, वो एकदम एंड में जाकर के आपको आलू दिखाई दे रहा है। आपने अगर आलू की खेती देखी हो, इसीलिए हम इसको क्या लिखते हैं बच्चों, it is the terminal portion of, it is the terminal portion of underground stem. बच्चों अगर ये स्टेम है तो इसके पास भी नोड्स वगैरह होने चाहिए, ठीक है। अब आप सोच रहे हो कि मैम नोड कहाँ होता है, बच्चों आप किचन में जाओ और आलू देखो, ठीक है। वैसे डायग्राम आलू का बना हुआ है, ये आलू, आलू की कोई शेप तो होती नहीं है, ठीक है। किचन में जाना, आप देखना आलू पर ऐसे कुछ लाइंस होती हैं और यही लाइंस क्या होती हैं, इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, नोड्स। अगर आप मार्केट से, जैसे हम तो मार्केट से कभी ऐसा आलू लाते नहीं हैं क्योंकि हम देख देख कर लाते हैं, अगर आपने ऑनलाइन मंगवा लिया तो कभी कोल्ड स्टोरेज वाले आलू आ जाते हैं, उनमें आप क्या देखते होगे, इन नोड्स पर, ये क्या है बच्चों, ये नोड्स हैं, ठीक है। इन नोड्स पर एक वाइट वाइट बॉल होता है, ठीक है, छोटा छोटा, ठीक है। ये क्या है, इसको हम बोलते हैं बड। बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये बड क्या होगा, एक्सिलरी होगा, टर्मिनल होगा, एडवेंटिशियस होगा। भैया हमने सीधा एक ही डेफिनेशन पढ़ रखा है बच्चों कि जो बड नोड पे बने वो एक्सिलरी है। तो फटाफट बिना सोचे इसको क्या बोल दोगे, दिस इज एक्सिलरी बड। क्या बड है ये, एक्सिलरी बड है। और इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं आई ऑफ पोटैटो। क्या बोलते हैं, आई ऑफ पोटैटो। तो आपको बहुत क्वेश्चंस पीएमटी में रिपीटेड मिलेगा कि what is eye of potato, eye of potato किसको बोला गया है, एक्सिलरी बड। और बच्चों ट्वेल्थ में भी ये सेक्शन पढ़ोगे, क्योंकि ट्वेल्थ में पहला चैप्टर है रिप्रोडक्शन ऑर्गेनिज्म, उसमें भी इसको पढ़ाते हैं। क्यों? क्योंकि ये जो बड बना है ना, जो व्हाइट कलर का बन जाता है आलू में, उसको काटो, जमीन के अंदर डालो, वहां से एक नया पेड़ भी आ सकता है आलू का। तो आलू इटसेल्फ यूज भी किए जा सकते हैं for the purpose of reproduction, ठीक है। तो ये पहला हमने पढ़ा ट्यूबर। दूसरा हम पढ़ रहे हैं मॉडिफिकेशन अंडरग्राउंड स्टेम में, दैट इज राइजोम। अब राइजोम का ये देखो, ये स्ट्रक्चर बना हुआ है राइजोम का। ये स्ट्रक्चर तुम्हें देख करके लग रहा होगा यार तो ये अदरक जैसा है, है ना। तो सबसे पहले इसका एग्जाम्पल लिख लेते हैं। इस तरीके का स्ट्रक्चर जो अंडरग्राउंड मिलता है, that is nothing but it is a modified underground stem, जो खाने को स्टोर करने के लिए मॉडिफाई हो चुका है। इसलिए हम अदरक खाते हैं ना, अदरक को जमीन के अंदर से निकाल रहे हैं, क्यों? क्योंकि वो अंडरग्राउंड स्टेम है, मॉडिफाई हो गया है, खाने को स्टोर करने लगा है, ठीक है। एग्जाम्पल कैसे याद रखोगे बच्चों, टी बैग लो, ठीक है। इसमें एनसीईआरटी से थोड़े से कुछ वो वाले एग्जाम्पल भी होंगे extra. Turmeric, T for turmeric, B for banana, A for Adiantum. बच्चों चैप्टर का नाम एंजियोस्पर्मिक MORPHOLOGY के बारे में पढ़ना है। एडिएंटम एक फर्न है, बट क्वेश्चन पूछा जा सकता है इसीलिए लिखवा दिए हैं। और ये तो आपको देख के लग रहा होगा जिंजर और एल फॉर लिली। इन सारे प्लांट्स में बच्चों जो अंडरग्राउंड स्टेम होता है वो इस तरीके का दिखाई देता है जिसको हम बोलते हैं राइजोम। टर्मरिक में भी हम तो यार हल्दी पाउडर वाला ले आते हैं, नहीं तो आपने देखा होगा जो खड़ी हल्दी होती है उसका शेप इसी तरीके का होता है, ठीक है। अब अदरक तो सबने देखा होगा, बाकी कुछ देखा या ना देखा, अदरक सबने देखा होगा। तो अदरक में कितने सारे ब्रांचेस होते हैं ना, हम उसका तोड़ तोड़ के हिस्सा इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। और अदरक जो स्टेम होता है वो अंदर ऐसे ग्रो करता है, ऐसे ग्रो नहीं करता, वो ऐसे हॉरिजॉन्टली ग्रो करता है। तो हम इस बात को बोलेंगे राइजोम क्या है, rhizome is a horizontal stem, it is horizontal stem, ठीक है। और इट इज ब्रांच्ड, जैसा हमें अदरक में दिखाई देता है। आप देख सकते हो यहाँ पर क्या प्रेजेंट है, नोड्स प्रेजेंट है। नोड से क्या बन रहा है यहाँ पर, बड, और ये बड फिर नया अदरक लीफी भी बना सकता है, न्यू शूट बना सकता है, as you can see in the diagram. ये जो रूट है ये कहाँ पर बन रहा है, ये अदरक, ये राइजोम क्या है, अंडरग्राउंड स्टेम है और स्टेम है, ठीक है। नोड यहाँ पर ये नोड पर नहीं बन रहा, सॉरी रेडिकल से नहीं बन रहा, इसीलिए एडवेंटिशियस रूट है, ठीक है। हमने एडवेंटिशियस रूट पढ़ा था ना, वो रूट जो रेडिकल से निकले, और ये कहाँ से निकल रहा है, स्टेम से निकल रहा है, इसलिए एडवेंटिशियस रूट है। बच्चों ये डायग्राम हमारे एनसीईआरटी में भी है, आप उसको देखना क्योंकि उससे क्वेश्चंस आ जाएँगे, ठीक है, लेबलिंग वाले। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे तीसरा underground stem, that is corm. तो आप ये देखो, ये कोलोकेशिया का प्लांट है, ठीक है। कोलोकेशिया में स्टेम देखो अंडरग्राउंड है, ये कितना फूला हुआ है। इस फूले हुए, इतना फूला हुआ क्यों है, क्योंकि इसने अपने अंदर खाना भर रखा है, ठीक है। इस फूले हुए अंडरग्राउंड स्टेम को हम क्या बोलते हैं, कॉर्म। इसको बड़ा करके दिखाएँ तो ऐसा दिखता है। और हम सबने यार अरबी वगैरह खाई हुई है ना, सो अरबी वगैरह क्या है बच्चों, that is a modified underground stem only, ठीक है। किस पर्पस के लिए मॉडिफाई हुए हैं, ये मॉडिफाई हुए हैं for the purpose of storage of food. तो अरबी को याद रखो, अरबी का डायग्राम देखो कैसा है, वर्टिकल है। अदरक कैसा था, हॉरिजॉन्टल है। तो हम इस बात को लिखेंगे it is vertically present, vertically present beneath soil surface, beneath मतलब सॉइल सरफेस के नीचे, ठीक है, बीनीथ सॉइल सरफेस। ये लिख लोगे तो नेक्स्ट क्या लिखोगे बच्चों, कि ये जो बल्ब है आपको यहाँ पर ब्रांचिंग दिखाई दे दी अदरक जैसी, नहीं तो क्या लिखोगे, अनब्रांच लिखोगे, ठीक है। क्या लिखोगे, अनब्रांच लिखोगे, और ना डायग्राम में देख सकते हो तुम्हें नोड दिखाई दे रहा है, इंटर नोड दिखाई दे रहा है और स्केल लीफ दिखाई दे रहा है। और यहाँ पर जैसे अरबी लाते हो या साइड में छोटे छोटे क्या बन रहे हैं, कॉर्म। अगर इस कॉर्म को तुम उठा करके सॉइल में लगा दो ना तो ये यहाँ से नया पेड़ दे सकते हैं। तो that means ये जो राइजोम हो गया, ट्यूबर हो गया, कॉर्म हो गया, ये सब वेजिटेटिव प्रोपगेशन में भी हेल्प कर सकते हैं। खाने के लिए तो इस्तेमाल कर ही रहे हैं, वेजिटेटिव प्रोपगेशन के लिए भी इस्तेमाल किए जा सकते हैं। इसका एग्जाम्पल लिख लो, ठीक है। इसका एग्जाम्पल क्या होगा, सी फॉर कॉर्म याद रखना, और बाकी सारे एग्जाम्पल भी सी से ही आएंगे। जैसे क्रोकस, क्रोकस, क्रोकस किसका साइंटिफिक नेम होता है बच्चों, केसर का, ठीक है, केसर। और कॉल्चिकम जो मेटाफेज में सेल माइटोटिक पॉइजन होता है उसमें भी कॉर्म मिलता है, ठीक है। एमॉर्फोफेलस, एमॉर्फोफेलस जमीकंद जो जमीन के अंदर से मिल रहा है, क्यों? क्योंकि आपको पता है अंडरग्राउंड स्टेम है। और सी से एक और है, वहां लिखा हुआ है कोलोकेशिया, ठीक है। तो ज्यादातर सी वाले याद रखना किस में आ रहे हैं, कॉर्म में आ रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट एक जो लास्ट अंडरग्राउंड स्टेम रह गया है that is bulb, ठीक है। आप ये देखो, जब हम खाते हैं प्याज को तो हम एक हल्का सा ड्राई, आप जाकर के किचन में देखो अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो एक ब्राउन कलर का डिस्क लाइक स्ट्रक्चर होता है ना, ये देखो डायग्राम में, यहाँ पर ये जो ब्राउन कलर का ये है, this is what, this is stem, ठीक है, this is stem जो डिस्क लाइक है, इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं, डिस्कॉइड स्टेम। और यहाँ पर छोटा छोटा ब्राउन कलर का रूट दिखाई दे रहा है। कैसा रूट होगा ये, स्टेम पर ग्रो कर रहा है, रेडिकल पर नहीं, तो एडवेंटिशियस रूट होगा ये, है ना। और इस पोर्शन को हम कट करके निकाल देते हैं, और ये जो पोर्शन हम खाते हैं that is a, ये जो अंदर वाला हिस्सा हम खा रहे हैं that is nothing but a modified leaf, ठीक है। फ्लैशी लीफ किस पर्पज के लिए मॉडिफाई होती है, फूड के लिए, वो तो हम आगे पढ़ेंगे। अभी हमें ये स्टेम वाला हिस्सा पढ़ना है। क्या पढ़ना है, वो स्टेम वाला हिस्सा पढ़ना है। तो लिखो स्टेम कैसा है, इसमें रिड्यूस होता है और डिस्क शेप होता है, रिड्यूस होता है और डिस्क शेप होता है। लिखो रिड्यूस्ड एंड डिस्क शेप, ठीक है, इसलिए क्या बोलते हैं, डिस्कॉइड स्टेम। और कभी कभार this is surrounded by certain leaves, जिसको हम निकालते हैं ना, अंदर वाली लीव्स तो फ्लैशी होती हैं, बाहर वाली जो फ्लैशी नहीं होती उसको तो ड्राई को तो हम निकाल देते हैं, है ना। और इस, ये कहाँ पर मिलता है बच्चों, अनियन, ठीक है, गार्लिक, and lily. आपने देखा होगा अनियन और गार्लिक में इनकी कवरिंग्स प्रेजेंट होती है ना, जिनको हम निकालते हैं, ठीक है, तो इनके पास ट्यूनिक्स प्रेजेंट होता है। लिली का जब अंडरग्राउंड स्टेम देखोगे आप तो देयर इज नो ट्यूनिक, ठीक है, दैट मीन्स ये नेकेड है क्योंकि कोई कवरिंग नहीं है, ठीक है। ये दोनों ट्यूनिकेटेड होते हैं, वाई? बिकॉज ट्यूनिक्स प्रेजेंट होती हैं। तो ये चारों के चारों क्या थे बच्चों? अंडरग्राउंड स्टेम थे। अब हम मूव करेंगे towards sub aerial stem. Sub aerial stem का मतलब है वो स्टेम जो ज़मीन के बहुत नज़दीक है, ठीक है, बहुत उनके पैरेलली चल रही है और वो बहुत पतली होती है, इसलिए इसको हम बोलते हैं वीक स्टेम। सबसे पहले अंडरग्राउंड स्टेम खत्म, सब एरियल स्टेम में सबसे पहले हम पढ़ेंगे रनर के बारे में। तो आप देख सकते हो बच्चों डायग्राम विच इज देयर, घास सबने देखा होगा, है ना। घास में स्टेम कैसे ग्रो करती है, वर्टिकली या हॉरिजॉन्टली? तो अगर आपने देखा होगा बच्चों तो आपको पता है ये ऐसे ग्रो करती है। ऐसे ग्रो का मतलब होता है हॉरिजॉन्टली, या उसको साइंटिफिकली प्रोस्टेट वर्ड भी बोलते हैं, ठीक है। तो मान लो ये घास बना हुआ है, है ना, दिस इज घास। तो इस घास में देखो ये स्टेम ऐसे ऐसे ग्रो कर रही है, ठीक है। यहाँ से जहाँ पर आपको कुछ नया बनता हुआ दिखाई दे रहा है, जहाँ से रूट आ रहा है, स्टेम आ रहा है, वहाँ पर क्या प्रेजेंट होगा? नोड प्रेजेंट होगा। और ये क्या है? ये है इंटरनोड। और इसी स्टेम को जो ग्रासेस में मिलती है, जिनके अंदर नोड और इंटरनोड्स होते हैं, उन्हीं को हम क्या बोलते हैं बच्चों? रनर। तो हम सबसे पहला पॉइंट लिखेंगे, it is elongated prostate. Prostate का मतलब हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल, ठीक है, और लॉन्ग इंटरनोड, इंटरनोड अच्छा खासा लंबा होता है, लॉन्ग इंटरनोड कहाँ पे प्रेजेंट है बच्चों? ये मिलते हैं आपको ग्रासेस में। और एक और एग्जाम्पल याद रखना, ऑक्सैलिस, ठीक है। दूसरा जो एग्जाम्पल है सब एरियल स्टेम का, दैट इज ऑफसेट, ठीक है। ये जो आपको इंटरनोड दिखाई दे रहा है, दिस द सिंगल इंटरनोड, इसको हम बोल रहे हैं ऑफसेट। यहाँ पर देखो कितने सारे थे और आपको कितने सारे यहाँ पर दिखाई भी दे रहे हैं पौधे। यहाँ पर देखो एक ही इंटरनोड है, इसको हम बोलते हैं single internode runner, single internode runner. देखो ये रनर जैसे ही हैं, डिफरेंस क्या है, रनर थोड़ा लंबा होता है क्योंकि उसमें बहुत सारे इंटरनोड और नोड प्रेजेंट है। यहाँ पर ऑफसेट में क्या होता है बच्चों, ऑफसेट में तुम्हें एक ही इंटरनोड दिखाई देगा, इसलिए हम इसको बोलते हैं सिंगल इंटरनोड रनर, ठीक है। और ऑब्वियसली यहाँ पर सिंगल इंटरनोड है तो इनका जो डिस्टेंस होगा वो इससे छोटा होगा, तो हम इसको लिखते हैं शॉर्टर देन रनर।
और क्या डिफरेंस है? ये आपको टेरेस्ट्रियल में मिलता है और ये कहाँ पर मिलेगा? ये मिलता है बच्चों एक्वेटिक प्लांट्स में, ठीक है। एक्वेटिक प्लांट्स में like Pistia and Eichhornia. Eichhornia, Eichhornia का इकॉर्निया साइंटिफिक नेम है, इंग्लिश नेम इसका वाटर हाइसिंथ है। क्या है? वाटर हाइसिंथ। तो ये जो स्ट्रक्चर इंटरनोड आपको दिखाई दे रहा है दैट इज ऑफसेट। और बच्चों ये जो इकॉर्निया है ना, इसके बारे में आप ट्वेल्थ में भी पढ़ोगे, इसको लोकली हम जलकुंभी बोलते हैं। जब हम ट्रेन से जाते हैं यार कहीं, तो कोई अगर तालाब क्रॉस कर रहे हैं तो आपको पानी नहीं दिखाई देता, आपको सिर्फ पौधे की एक लेयर दिखाई देती है। तो वो पौधा कौन होता है? वो वाटर हाइसिंथ ही होता है। इतना फास्ट ग्रो कर सकता है। ये जो ऑफसेट है ना बच्चों, ये इसको यहाँ से तोड़ लेता है। जहाँ से ऑफसेट टूटेगा वहाँ से एक नया वाटर हाइसिंथ का प्लांट आ सकता है, ठीक है, वाटर हाइसिंथ का प्लांट आ सकता है। तो होगा क्या, जितने तेजी से आप इनको रिमूव नहीं कर सकते ना, उतने तेजी से ये ग्रो कर जाते हैं। क्यों? क्योंकि ये अपने स्टेम को तोड़ रहे हैं, दैट मीन्स वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन कर रहे हैं। Vegetative reproduction is a type of asexual reproduction, और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन बहुत फास्ट होती है। तो इतने तेजी से पूरा कब्जा जमा लेंगे कि पानी से पूरा ऑक्सीजन ही खा जाते हैं, और ऑक्सीजन खा जाएँगे तो मछलियाँ कैसे बचेंगी? मछलियाँ किसको पसंद है? याद रखना है, कहाँ पर ज़्यादा लोग कंज्यूम करते हैं? बंगाल में। तो वहाँ से सारी मछलियाँ मरने लगी, किसकी वजह से? इनकी वजह से, ठीक है। मैं लिख देती हूँ एक चीज़, क्यों मरने लगी? बिकॉज इट ड्रेन्स ऑक्सीजन, ठीक है। ऑक्सीजन ड्रेन्स होने की वजह से मोर्टेलिटी होने लगी किसकी? फिशेस की। फिशेस की मोर्टेलिटी होगी, therefore it is known as terror of Bengal. ये ट्वेल्थ की एनसीईआरटी में बच्चों लिखा हुआ है, ठीक है। कहाँ पर मिलते हैं? स्टैंडिंग वाटर में। और ये खास बात ये है, सबसे बढ़िया बात ये है कि इंडिया के स्पीशीज ही नहीं थे। इसका फ्लावर बहुत खूबसूरत होता है, इसका रंग बहुत खूबसूरत होता है मॉव कलर का, इसकी पत्तियों का शेप बहुत खूबसूरत होता है। जैसे यहाँ पर आप देखो कैसे अरेंज्ड है ना, एक के पीछे एक, ऐसे रोजिएट अपीयरेंस, ऐसे को हम क्या बोलते हैं? रोजिएट अपीयरेंस ऑफ लीफ। तो इनका जो लीफ था वो भी बहुत सुंदर था, फ्लावर भी बहुत सुंदर था। और सुंदर चीज़ों का क्या करते हैं हम? एक दूसरे को गिफ्ट करते हैं। किस फॉर्म में? बुके के फॉर्म में। तो बुके सड़ जाता है, सड़ने के बाद उसको फेंक देते हैं। जब हमने उसको फेंका तो anyhow got introduce into the river body, और उसने तबाही मचा दी, मछलियों को ही मारना शुरू कर दिया, ठीक है। तो यस, ये पढ़ोगे आप क्योंकि वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन में भी इन्वॉल्व है, ठीक है। तो आप इसके most of the topic class twelfth में भी पढ़ते हो, अ, पहले चैप्टर में, ठीक है। सो ये किसके बारे में बच्चों? ऑफसेट के बारे में। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे स्टोलॉन के बारे में। स्टोलॉन क्या है? Stolon is the third type of subaerial stem. It is the third type of subaerial stem. इसमें क्या होता है बच्चों, ये देखो, ये एक स्टेम है, जो लेटरली ग्रो कर रही थी, it was a lateral stem जो थोड़ा सा ऊपर ग्रो कर रही थी, उसके बाद इसने क्या किया, ये बेंड हो गई, इट आर्क, नीचे बेंड हो गई ना, इट आर्क डाउनवर्ड्स, और क्या किया इसने, it touches the ground, it touches the ground, ठीक है। और देखो जहाँ से ये, जिस हिस्से से ग्राउंड को टच कर रही हो, टच कर रही है, वहाँ से पूरा का पूरा एक नया प्लांट आ रहा, आ जा रहा है। दैट मीन्स ये वाला भी किसमें हेल्प कर रहा है, रिप्रोडक्शन में हेल्प कर रहा है, ठीक है। इसलिए आपको उसको दोबारा से पढ़ोगे क्लास ट्वेल्थ में। और इस तरीके का स्टेम जो पहले ऊपर होता है फिर नीचे बेंड कर जाता है, ये कहाँ पर मिलता है बच्चों, ये मिलता है मिंट में और ये मिलता है जैस्मिन में, ठीक है। अगर मिंट देखा होगा, मिंट अपने घरों में लोग लगाते हैं तो उनकी स्टेम इसी तरीके से, से कूद कूद के ग्रो करती हैं, तो दैट इज स्टोलॉन। सकर में क्या होता है, अंडरग्राउंड स्टेम है, ये देखो, this is a underground stem. Underground stem से स्टेम निकल रही है जो कुछ टाइम के लिए नीचे हॉरिजॉन्टली ग्रो कर रही है। हॉरिजॉन्टली ग्रो करने के बाद ये वर्टिकली ऊपर की तरफ आ जा रही है, वर्टिकली ऊपर की तरफ आ जा रही है, तो हम इसको क्या बोलते हैं, सकर। तो स्टोलॉन और सकर में फर्क क्या है, स्टोलॉन में ये होता है कि वो पहले ऊपर होती है लेटरल, फिर नीचे आती है। सकर में क्या होता है, ये नीचे से ऊपर की तरफ ग्रो करते हैं, नीचे से ऊपर की तरफ ग्रो करते हैं। तो इसको लिखेंगे बच्चों कि lateral branch originate from, lateral branch, let me change the colour of the pen, lateral branch originate from, lateral branch originate from basal and underground stem, basal and underground stem for some time, ठीक है, and then grow vertically upward, then grow vertically upward. अब इसका याद कैसे करोगे बच्चों, जैसे आप अभी क्या पढ़ रहे हो neet के लिए, आप पढ़ रहे हो फिजिक्स, केमिस्ट्री, Biology, पीसीबी। जब तक neet नहीं दे दोगे आपका खून चूसते रहेंगे, ये सक करते रहेंगे। तो याद रखना पीसीबी किसका एग्जाम्पल है, पीसीबी एग्जाम्पल है सकर का, पीसीबी एग्जाम्पल है सकर का। P for pineapple, B for banana and C for chrysanthemum, C for chrysanthemum, C for chrysanthemum. तो ये चार सब एरियल स्टेम थे बच्चों जो सब एरियली प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, मॉडिफाइड स्टेम है और इनका काम होता है रिप्रोडक्शन में भी। ये सब आप ट्वेल्थ में पढ़ोगे। नेक्स्ट है बच्चों एरियल स्टेम। एरियल स्टेम जैसे for example if I talk about, आप कैक्टस देखा हुआ है आपने, एलोवेरा देखा हुआ है, तो ये जो कैक्टस और एलो आप देखे हो बच्चों, ये जो आपको इसमें ग्रीन दिखाई देता है, क्या ये लीव्स हैं?
एलोवेरा आपने देखा है जिसके अंदर जेल भरा होता है, तो क्या वो लीव्स हैं? सोचो सोचो, थोड़ा एक दो सेकेंड लो और सोचो। नहीं बच्चों, जो आपको दिखाई देता है ना इसमें, ये green part, this is stem, this is what, this is stem. और इस पे जो कांटे लगे होते हैं ना, सबने कांटे देखे होंगे, ये कांटे क्या होते हैं? लीफ, जो किस फॉर्म में मॉडिफाई हो चुके हैं? They are modified into spines. ठीक है, सेम गोज विथ एलोवेरा। क्यों? क्योंकि आपको पता है जो कैक्टस वाले प्लांट होते हैं बच्चों, ये डेजर्ट में मिलते हैं, और डेजर्ट में, डेजर्ट में टेम्परेचर क्या होता है? डेजर्ट में टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है। तो अगर इनके पास नॉर्मल लीफ होती है ना, तो आपको पता है नॉर्मल लीफ के पास बढ़िया स्टोमेटा भी होता है और सरफेस एरिया भी ज़्यादा होता है। तो डेजर्ट में अगर स्टोमेटा खुलता दिन के टाइम पर, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होने की वजह से पानी का लॉस भी बहुत ज़्यादा होता, और ये इतना लॉस बर्दाश्त नहीं कर पाते। चलो कोई बात नहीं, लॉस हो गया, बारिश हो जाए तो कॉम्पनसेट हो जाता है, बट डेजर्ट में प्रेसिपिटेशन ही नहीं होती, बारिश का नाम पर नील बटा सन्नाटा है वहाँ पर। तो वहाँ पर ऐसी लीफ इतना बड़ा सरफेस एरिया रखती ही नहीं है। डेजर्ट में ऐसी लीफ अपने आप को स्पाइन के फॉर्म में मॉडिफाई कर लेती हैं। तो बच्चों अगर ये स्पाइन के फॉर्म में मॉडिफाई कर ली हैं तो इनका सरफेस एरिया तो बहुत छोटा हो गया है, तो फिर ऐसी लीफ फोटोसिंथेसिस के लायक थोड़ी रही। तो इन प्लांट्स में, डेजर्ट वाले प्लांट्स में जब लीफ अपने आप को स्पाइन के फॉर्म में मॉडिफाई कर लेता है तो जिम्मेदारी फोटोसिंथेसिस के निभाने के लिए कौन आता है बच्चों? तब उस टाइम पर स्टेम आती कि भैया कोई बात नहीं, मैं हूँ, मैं कर लूंगा फोटोसिंथेसिस। तो फोटोसिंथेसिस के लिए पहला इनको ग्रीन होना चाहिए, तो देखो, और सरफेस एरिया ज़्यादा होना चाहिए, तो आप देखो कितना ज़्यादा सरफेस एरिया है और ये ग्रीन कलर के हैं, ठीक है। और ऐसे ही मॉडिफाइड स्टेम को हम क्या बोलते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे कि एरियल स्टेम भी मॉडिफाई हो सकती है, ठीक है। और हम सबसे पहले एग्जाम्पल पढ़ रहे हैं फाइलोक्लैड का। तो फाइलोक्लैड क्या है? ये स्टेम का नाम है। कौन सी स्टेम का? मॉडिफाइड स्टेम का। क्यों मॉडिफाई हुए हैं? For the purpose of photosynthesis, for the purpose of photosynthesis. और अब आप देखिएगे बच्चों कैक्टस का यहाँ पर कैसा फ्लैट चिपटा हुआ शेप है, और ये कैक्टस की वैरायटी देखो कैसा है, इतना लंबा लंबा सिलेंडर है, सिलेंड्रिकल। ये भी बहुत कॉमन दिख जाता है, ये भी बहुत कॉमन दिख जाता है। That means ये जो स्टेम है यहाँ पर सिलेंड्रिकल है, यहाँ पर फ्लैटेंड है। तो फाइलोक्लेड दो टाइप के हो सकते हैं, ठीक है, दो टाइप के हो सकते हैं, फ्लैटेंड हो सकते हैं फ्लैटेंड किसमें है बच्चों? वो ओपेंशिया है एक वैरायटी, ठीक है। और सिलेंड्रिकल किसमें है आप देख सकते हो, दैट इज यूफोर्बिया, ये एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है। और स्टेम अगर फोटोसिंथेसिस कर रहा है तो ऑब्वियसली इसका कलर क्या होगा? ग्रीन। क्यों? क्योंकि ये क्या रखा हुआ है? फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स, क्लोरोफिल। और आपने देखा होगा बच्चों, कैक्टस देखा है, ठीक है, कैक्टस की बहुत सारी वैरायटी होती हैं, तो आपने देखा होगा कि पूरी की पूरी स्टेम ही उस तरीके की है। ऐसा नहीं कि एक स्टेम, एक स्टेम का हिस्सा इस तरीके से मॉडिफाई हुआ है, एंटायर प्लांट ऐसा है। तो प्लांट ओवरऑल ग्रो करेगा तो ये पूरा ओवरऑल ग्रो करेगा। तो फाइलोक्लेड की जो ग्रोथ होती है वो अनलिमिटेड होती है। कैसी होती है बच्चों? अनलिमिटेड ग्रोथ होती है, ठीक है। एक और होता है इसी तरीके से जिसको हम बोलते हैं क्लैडोड। क्लैडोड भी क्या होता है बच्चों? ये भी एक मॉडिफाइड स्टेम होता है, ये भी एक मॉडिफाइड स्टेम होता है। आप डायग्राम देख सकते हो, मॉडिफाइड स्टेम है, ग्रीन कलर का है। क्यों? फोटोसिंथेसिस परफॉर्म करने के लिए। तो आप सोच रहे होगे कि मैम इसमें और उसमें फर्क क्या है? बच्चों उसमें पूरी की पूरी स्टेम वैसी है, इसमें थोड़ा सा हिस्सा स्टेम का, जनरली एक इंटरनोड किसमें ट्रांसफॉर्म हो जाता है? ग्रीन कलर में, और उसी ग्रीन स्टेम को हम क्लैडोड बोलते हैं। दैट मीन्स इसमें पूरा का पूरा स्टेम तो मॉडिफाई नहीं हुआ, कुछ हिस्सा मॉडिफाई हुआ है। तो ऑब्वियसली इनमें ग्रोथ कैसी होगी? इनमें जो ग्रोथ होगी वो लिमिटेड होगी। ये डिफरेंस है। और ये किसमें मिलते हैं बच्चों? एस्पैरेगस में, ठीक है। तो एरियल स्टेम में हमने दो पढ़ा, फाइलोक्लेड पढ़ा और क्लैडोड पढ़ा, ठीक है। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे बच्चों तीसरा एरियल स्टेम में जो मॉडिफिकेशन है वो स्टेम थॉर्न का है। आपने देखा होगा बच्चों कुछ प्लांट्स में कांटे लगते हैं, है ना, बट हमें नहीं समझ में आता। जैसे अभी आपने देखा ना कैक्टस में लीफ तो थी नहीं, लीफ के नाम पे कांटा है वो, एलोवेरा में भी वो लीफ के नाम पर कांटा है। तो वो जो कैक्टस और एलोवेरा में कांटे हैं ना, दैट इज मॉडिफाइड लीफ। जब स्टेम्स मॉडिफाई होते हैं कांटे में तो वर्ड हम क्या यूज करते हैं? थॉर्न। तो देखो ये नींबू का पेड़ है, नींबू के पेड़ में कांटा देखा होगा ना आपने, तो ये जो नींबू के पेड़ में कांटा दिखाई दे रहा है ना, ये क्या है? दिस इज मॉडिफाइड स्टेम, ठीक है। तो इस बात को लिखेंगे हम बच्चों, this is what, this is modified stem. क्यों हुआ है मॉडिफाई बच्चों? क्योंकि आपको पता है हम तो एडवांस हैं, हम भी चाहते हैं तो नींबू तोड़ते हैं, लेकिन हम हमारे पास तो दिमाग है तो हम अपना जहाँ से काटा है अलग अलग हाथ घुमा घुमा कर लेकिन तोड़ ही ले आते हैं। बट ऐसे कुछ ग्रेजर्स हैं वो इनको तोड़ ना पाए, ऐसे कुछ ग्रेजर्स हैं जो इनको तोड़ ना पाए, इसीलिए क्या प्रोड्यूस करने लगते हैं, ये प्रोड्यूस करने लगते हैं थॉर्न्स, ठीक है। जैसे सिट्रस वहां पर लिखा हुआ है और यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, बोगनवेलिया, ठीक है, बोगनवेलिया। तो आओ पढ़ते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल, ये किसका एग्जाम्पल है बच्चों, यहीं पर लिख देती हूँ, बोगनवेलिया।
ये बोगनवेलिया का प्लांट है। बोगनवेलिया लोग लगाते हैं बच्चों, जैसे गेट के अराउंड पिंक कलर के फ्लावर्स होते हैं, इसमें भी देखो ये कांटे दिख रहे हैं, ठीक है। और सिट्रस, सिट्रस पूरा का पूरा फ्रूट है, वो सारे खट्टे फ्रूट होते हैं ना, मौसमी हमारा, आंवला और ऑरेंज, वो सारे सिट्रस फ्रूट कहलाते हैं जो विटामिन सी में रिच होते हैं। और ये मॉडिफाइड स्टेम है, कौन सा हिस्सा मॉडिफाई हुआ है? एक्सिलरी बड। और वो एक्सिलरी बड किसमें कन्वर्ट हो गया है? पॉइंटेड स्ट्रक्चर में, जिसको हम बोल रहे हैं thorn. For which purpose? For the purpose of protection, for the purpose of protection. फिर आपने देखा होगा बच्चों, फिर आपने देखा होगा कि जहां जहां पर वीक स्टेम होता है, जहां जहां पर वीक स्टेम होता है वहां वहां पर आपको ये कॉइल्ड स्ट्रक्चर दिखाई देता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको हम बोलते हैं टेंड्रिल, ठीक है। तो वो टेंड्रिल क्यों है बच्चों? वो टेंड्रिल क्योंकि इसका स्टेम खुद में बहुत वीक है, ये बहुत वुडी तो है नहीं, ठीक है, खुद में बहुत वीक है, तो ये ऐसे कॉइल्ड स्ट्रक्चर बनाना शुरू कर देता है। कुछ स्टेम ऐसे कन्वर्ट हो जाते हैं, तो ये क्लाइंबिंग में, सपोर्ट में हेल्प करता है। तो ये भी किससे बनता है? ये मॉडिफाइड स्टेम है, ठीक है, मॉडिफाइड स्टेम है। किस पर्पस के लिए? <coughs> सपोर्ट के लिए, क्लाइंब करवाने के लिए, ठीक है। टेंड्रिल होता क्या है? कॉइल्ड स्ट्रक्चर होता है। जैसे नॉर्मली अगर मैं ये ना बताऊं आपको कि कौन किसका मॉडिफिकेशन है स्टेम या लीफ का, मनी प्लांट में सबने वो टेंड्रिल देखा है, तो आपको पता है उसका काम क्या होता है, चढ़ता चला जाता है, उसको बस सपोर्ट चाहिए, वो चढ़ता चला जाता है, क्लाइंब करता चला जाता है, ठीक है। तो स्टेम टेंड्रिल किस में मिलता है बच्चों? अगर ग्रेप्स का प्लांट देखा होगा, ठीक है, जिसका साइंटिफिक नेम विटिस होता है, उसमें मिलता है। और जितने भी घिया तोरी वाले फैमिली है, गार्ड्स, ये हमारा वाटरमेलन हो गया, ठीक है, पंपकिन हो गया, कुकुम्बर हो गया, ये सारे के सारे में आपको स्टेम का मॉडिफिकेशन मिलता है in the form of tendril. तो बच्चों हमने रूट पढ़ लिया, रूट के types, modification, function. We have completed the stem, stem के टाइप्स, स्टेम के बर्ड्स के टाइप्स, स्टेम में मॉडिफिकेशन, उसका फंक्शन क्या है। आओ कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं based on the previous year topics, मतलब पी वाई क्यू। नेक्स्ट है निमेटोफोर्स कहाँ पर मिलता है? देखो मैंने बताया था ना बच्चों, ये हेलोफाइट्स में मिलता है, हाइड्रोफाइट्स में नहीं, चाहे किसी भी तरीके का हाइड्रोफाइट्स हो नहीं मिलेगा। नेक्स्ट है स्वीट पोटैटो किसका एग्जाम्पल है? अभी हमने डायरेक्ट लिखा हुआ है एडवेंटिशियस रूट, तो कोई कंफ्यूजन की बात नहीं है। और हमने टैप रूट के अंदर तो स्वीट पोटैटो लिखा ही नहीं था।
नेक्स्ट है रूट हेयर्स किस रीजन में होते हैं बच्चों? तो root hairs are present in maturation, ये भी हमने पढ़ा हुआ है, so easy. Stems are modified into flat green organ जो परफॉर्म करते हैं लीफ का फंक्शन, मतलब फोटोसिंथेसिस। तो कौन सा होता है बच्चों? फाइलोक्लैड्स होता है, ठीक है। कौन सा होता है? Flat green organ. अच्छा, तुम सोच रहे हो कि मैम क्लैडोड भी तो ग्रीन स्टेम है, लेकिन यहाँ पर देखो फ्लैट ग्रीन लिखा हुआ है, तो हमने पढ़ा था ना, यहाँ पर तो आपने स्पाइन जैसा डायग्राम देखा है, बट फाइलोक्लेड में आपने देखा है ना वो चपटे चपटे जो कैक्टस के फ्लैटेंड वाले टाइप्स थे, ठीक है। नेक्स्ट, बोगेनवेलिया में जो थॉर्न्स हैं वो किसका मॉडिफिकेशन है? तो अभी हमने पढ़ा जो थॉर्न्स हैं वो स्टेम का मॉडिफिकेशन है। सो यस बच्चों, this was all about today's lecture, ठीक है। लर्निंग बेस्ड चैप्टर है, एक बार पढ़ने के बाद आपको थोड़ा सा एग्जाम्पल सीखना पड़ेगा, बट डेफिनेटली याद हो जाएगा, इट नीड्स प्रैक्टिस। तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे बच्चों, तब तक के लिए bye bye and take care.